इबने बतूता ने अपने सफर नामे में लिखा है कि अधरते इबराहीम जो प्रगंबर इसलाम के फर्जन से उनकी कबर के ओपर एक सफैद रंग का गुंबर बना हुआ था सफैद रंग का गुंबर और उसने यह भी लिख्था है अपनी किताब में कि खुद इमाम हसन की जो कबर थी उस पर भी एक बहुत बड़ा सा गुंबर था बहुत इस जो राइट साइपर जो बहुत बड़ा सफैद रंग का गुंबर जो आपको नदर आ रहा है जो इतना यह दोनों का गरा बिलाएं कि यह जो कबरे अब इस रहुत आत्मान से ले आ गई है और इनको पर धूप बगारा पड़ती है इनको पर बापाइदा इस तरह से गुंबर बना हुआ था और वो शाहिए जिन्नत बखी का सबसे बड़ा गुंबर था उसने का कि बहुत बहु इमाम हसन का तो कहा जाता है लेकिन क्योंके चारों आइनला वक्री वहीं पर सही सहरादी की कबर यह आज़ते पातवाबिन की असरत की या पर प्रगंबर इसलाम के चचा यह एक ही जगह पर इनको पर यह गुंबर बना हुआ था और इसको पर बाकाइद एक जरी भी लगी इसके बाद में उखाड़ी गई है तो बहर उसके बाद अब इस इस हालत में इस पबरें आस्मान तले इसके वार भूप पढ़ती है और एक जिल धीरानी का ससमा वह वहां पर रहता है और जिल उकून के आतुर होता है इसके इलावा से दिनी के अंद तक बात नहीं है बलकि इबन जुबैर ने जो साथ साथ में सदी इज्डिके अंदर लिखा गया सफर नाम उसके बहुत सारे गुंपदों का भी दद्करा किया है और इबन जुबैर ने इपने सफर नामे में बहतुल एहजान का दद्करा कि जहांकि शैजादी कहा करती है तो मैंने जैसे के पहले का कि इसने जुबैर का सफर नामा जो साथ की सदी इजिनी में और देड़ साल बाद इसने बहुता ने अपने सफर नामे के दर्स भी तमाम उन पर बज्ज हुए इस इमारतों का जो है वो तथकरा किया है अज़र पर जो है अफराद भी मुखरण की गए थी जो पहरेदारी बगारा के लिए तो बैला ने इन तमाम खुबूर के उपर गुंबदों का और पुंबों का दश्करा और बाकाइदा अज़र इवराहिंग हर्जन से प्रेगंबार की जो पबर थी उसके इतराफ की जो इस्ट् रखता भी ढ़ाये गए बहुत सारी जीजी और उसके बाद इबन जुबर के अपने सफर नामे में हद्धि उस्मान की कबर के उबर भी एक सफेल गुंबद का तथकरा किया तो उससे यहीं है बल्किलिए आम मुसल्मानों का भी मसल्मानों के लिए जो मुक्तलिक पाबले अधराम सहाब कराम यहां पर मद्धून हैं उनके खुबूर के उबर भी इस तरह से गुमबद और खुब्बे बगरा बने गुए लेकिन जैसे यह 19 सदी का आवाद हुआ वहावी मसल्ग के पैरोकारों ने इन हजारात को जो है को मुनादिम कर दिया और उनके निशानात म और खुबूर के उपर गुमबद रखना तेकि हम अधरों को जो इन इदाम जन्नत व्वकी है जो दलाइड वो लोग जिकर करते हैं और हमारी जिम्मेदारी सिल्स्वे में करें यह जिकर करता है वरना सारे चीज़ें जो हैं बसल्ग कबरों के जाना तवस्तुल करना उनकी को जो बिराए गए जिसका हमारा पुक्त हो हम यह कह रहें कि अगर हम आपकी बात यह मान लें कि यह तमम निशानात बिटा देने चाहिए और को ऐसी चीज़ यहां पर बाकी नहीं रहनी चाहिए इमारतों की शकल में इस तरह से आपने रखता रखता भी इन तमाम कीजों क और उसके अंदर वो तमाम चीजे जो मतले मुगाम इबराहीम बात में वो तब्दील कर देते हैं पिछले वाला मुगाम इबराहीम यहां पर लोग रेगुलर विजिट के लिए आते हैं जो आते हैं वो यहां पर खड़ियों को दूआ भी मांग सकते हैं तो इक्या वज़ मुजियम के अंदर रखे हुए हैं यहां पर लोग आ सकते हैं यहां पर खड़ियों को दूआ मान सकते हैं इनके वजीले से यहां इनकी तवरुफ हासिज करके हैं इसी तरी तो से जो खाने काबा के जो और दर्वादे वगारा हैं वो भी यहां पर रखे हुए हैं खाने का जो जमजम का कुवा है उसके अंदर तो एक इस क्रक्चर था जिसे वो डोल वगारा केंच से पानी निकाला जाता था वो पी इस म्यूजियम के अंदर तो बहराल ये तमाम चीज़ फिर किस दलील से तीकिए वहभियत का हमेशा से एक तरीचकार है उल्मा फर्माते हैं उनका दलीचकार है इतना जूट बोलो इतना जूट बोलो और किसी के ना सुनो बस कहते चले जाओ वहाँ हमको नदर भी आता है बख्जी में जो अमराफ बस जब शिर्द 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 हराम उराम तो बहर दो लगत ये वी तरीचकार है पाइसादा P vậy ज़ी ये जब तक थकि मुसत अगर एक बात कर जाती तो आखर लोगों के दिमार मोशान वोए बात आने लगती यकिजु वापाई शिर्ट तो नहीं कहीं वागे कुफर तो नहीं हो रहा यही वज़ा है कि इतना तवील प्रोपेगंडा कर किया जा है जो लोग मतासिर होने लगते हैं आप ने देखा कि बहुत सारी बाते हैं अलकाइदा और पना अपनी जगा जो लोग इस तो से की बाते करते हैं लेकिन उन्होंने खुद से खड़ी की उसका खवा बनाया और वो ख़बरों के जरी जिन्दा रखा तो बहुत सी चीज़े प्रोपेगंडे के जरी कभी इन प्रोपेगंडा उससे लोग मतासिर होते हैं निसके गभरों पर जाकर दुआ क्वा तुमागने। आम theoओं पर जाकर भूसों नियुक्त प्रफ दॉा से लोगाँ, है लुघूरör से जाए। तो ये अफकार अब आ रहा है तो अब आपको चाहिए कि आप भी दलाइल के लियत हो जाएं और लोगों को खाइल करें जिसे मैंने भी का कि अजर रिसालत की यही अदाएगी अज़र इन लोगों ने कोई दलाइल को देखकर कोई नजर्या नहीं बनाया बलके खुद से एक इनाहराफी नजर्या इजाद किया है और उसके बाद लालाइल के सिल्सले में जाल साथी करने शुरूरी अज़र रसूल की बेसब से बहुत पहले बलके पैदाईश है रसूल से पहले दुनिया के मुक्तलिक इसों में अंबिया मातलफ के मजाराफ से उनके ख़ूर की पैदमर तो आखरे कभी है ने उससे पहले पैदमर के कितने अंबिया गुज़र चुके ना सिर्थ हे कि हमेशा से उनकी ख़वरों पर साइबान मौजूद है ना सिर्थ है उनकी ख़वरों पर इवारते बने हुँ हैं बलकर उनकी ख़वरों पर गुमबत भी पने हुँ है बतला हुआ जो शूष या सूष कि इसको लाजाता है शूर्ष दानियाद, यहां पर है फोजिस्तान इरान का, वहां पर गुंबद पूरी इमारत उसके उपर बनी होई है, और बाकाइदा उसके उपर च्छत भी है, शायवान भी है, गुंबद भी बना हुआ है, और यहां हुआ है, और हमेशा से चली आरही है, इसी तरही दो से इराफ में हजदत सौले और हूट के मजाराथ हैं, वहां पर इराफ में, उनके ओपर भी अगर आप देखें, यह हजदत सौले और हूट की खबरें, जो प्यवंबर एखुदार, इसके ओपर चट भी है, इसके इलावा इसके इन ओफ और हुआ हुआ है, मर्धियाख हलायट है, इसके इलावा अगर इसराइल हम देखने हैं, हजदत इबराहीम की जो गबर है, इसके बाद पूरी इमारत बनी है, उनके पूरा इसके ओप्यूरा, अबम्भत बना हुआ है, और हमेशा से चली आरह ध्जरति याकूब ऑलाहिएसलाम की पादूग, और ध्जरति याकूब के साथ की, ये यूसुप ऑलाहिसलाम की भी कबो, तो इनके जो अचसाद मताहरा थैं, ध्यूसा' ने मिसर से उनके लिखतों को बैद المقدस, मनतफिक, गिया ती और आज विनके इनके विए मग्बूदों उर्दन के इलाके के अंदर मौजूदी इन सब पर इमारते हैं इन सब पर गुंबद और मक्य में हद्रत इसमाईल और हज्रत हाजरा की और हद्रत इसमाईल की बेटियों की कबरें इसके नीचे, खाने काबा के सहन, अगर ये सब हराम था और इनके पास खड़े होकर जो है वो नमाज पढ़नी जाए जना थी, तो पिर क्या वज़ा है कि उनके तवरों के का तवाफ भी किया जाता है, वो खुद हिजर इसमाई तवाफ के अंदर शामिल थे, और जो हतीम का खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं लोग और बहुत इतना कंपिटिशन होता है कि बाद अपास यहीं बड़ी मिजाब रह्माद है कि लोग इसमें दाफिल होते हैं तो उसको बंद कर देते हैं, और लोग थवाफ को हासिल करने कुचल के मर जाती हैं, तो पिर क्या जरे इसमाइन के पास कड़े होकर नमाज को बढ़ना क्यों हराम नहीं है, और अगर मसाजित और इसके अंदर कबरें जो हैं जायज नहीं है, तो यह खाने काबा का मस्जिद अलहराम का पूरा सेहन जिसके अंदर कहा जाता है कि कुछ रिवायतों में संतार और बहुत तो क कई सो अंदिया के पूबूर तक का तथकर है इसके ही, जो मस्जिद अलहराम का तहन है थी, आने काबा से मुझत से, तो यहां पर तमाम मुसल्मान खड़े होकर क्यों नमाजे बढ़ते हैं, तो बेहाल तो पेगंबर इसलाम को आपने देखा कि पेगंबर से पहले ही तमाम अंबिया मौजूद से, इनकी कबरों पर हमेशा से पुबे और गुंबद ये चले आ रहे हैं, लेकिन प्यगंबर ने कभी उनको बनी हुई इमारतों को मिस्मार नहीं करवाया, कोई हुकम नहीं दिया, ना पने किसी अथाप के जरी हुकम दिया, ना वहां पर जो उनको उ हुकम दिये कि जाओ और जाकर अंबिया के पुबूर पर जितनी भी इमारते हैं, जो गुंबद और पुब्बे बने हो इन सब को जाकर मिस्मार कर दो, यानि कम से कम कुछ अहदीसे तो ऐसी होती है, इसमें पर प्यगंबर इस्लामी हुकम देते हैं कि कम से कम अंबिया के पुबूर पर तो ये शिर्फ और बिदत नहीं होने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, और कम से कम यही पेगंबर कह देते चलें, अगर आप कहें दूसरे लापों के इंदर प्यगंबर ने हुकम ने दिया, तो इनहीं पर हिंजर इसमाईल के पास मुमानियत होनी चाहि तो ये प्यगंबर ये कर सकते थे, कि इनकी अजसाम किसी जगा मुंतखिल करवा देते, जैसे के अजसे मुसा ने इतने सारे अंबिया के अजसाम मिदर से बैद मुकद्स और मख्मूज और अर्दन के अलागे मुंतखिल करवा थे, कि भई यहां पर नमाजे पढ़ी जाती उनकी खबरों के पास कड़ों के नमाजे जायज नहीं है, तो लहादा इनकी जिस्मों को यहां से किसी और जगा मुंतखिल किया, प्रगंबर ये कर सकते उसे नहीं किया, और तिस बास इतनी तक नहीं रही, अजसे आयूप जो प्रगंबर ए खुदा, उनकी खबर बसरा मे जो है खबर है, अजसे दाउद अलाइससलाम की इसराहिल में खबर है, इन सब के उपर भी आप देखें कि इमारते हैं और गुबत बने हुए है, अजसे यूशा बाकाइदा जो अजसे आदम के बाद जो पेगंबर इखुदा थे उर्दन में उनकी खबर है, और उस जमान जाउद आप देखें कि पूरी एक अमारत बनी हुई है, और किसी भी आइमायर अथ्हार में से किसी ने, एहले बह्त में से किसी ने, कैमंबर ते आश्हाब बासफा में से की, इसके बास थे रही हुदु कहां कहां तक मुसल्मानों के हकुमत रही है, किसी ने जा कर है, अम खृष्ण कि अउड़र हम दो फब हैं इसके पूरी इमारत अग्पान से वर्य में अवे इसके इलावा है और चोईव अल्यस्यम की अंदर है। उसके उबर भी पूरी अमारत वागारा बनी हुई है। शाम में हधसे जखरिया की खबर है उसके ओबरी पूरे गुम्बत, खुब्वे और इमारते जो बनी हुई है फिर शामी में सहाबा में से हधसे बिलाल हबशी की खबर है वो भी उपता जो है इस तरह से बनी हुई और उपर बिल्डिंग और इमारत जो है वो भी मौझूद ह हुआ बलकि उनकी तामिय और हिफाज़त का काम जारी रहा है और इसकी इन आथार से देखिए दीन की हिफाज़त होती है देखिए कहा जाता है अलमा बयान करते हैं कि जो स्थाने इस्वी है यह अधरत इसा की पैदाइक से शुरू हो आज 2012 चल रहा है हधरत इसा हधरत मर् बन चुका किंके ना इन लोगों की ने जायोँ को महभू है हुआ हिसा कहा रहते थे थे उनके घर का कुछ नहीं पता हुआए है बयतुल मुपदस के इलावा कौं की जगए एसी ती थी जहाँ पर वो अबाद्थ यक्पित की ति कोई आथार न लोगोंійсьने महभूँ न तो भी एक अदबी और लिटरेचर का हिस्सा समझते हैं, जैसे कोई वादे हुआ ही नहीं, अगर ये निशानिया मौजूद होती हैं, देखिए तमाम आसार उन लोगों ने भी मिटाएं, और आज उनके पैरोकार भी इसी पॉलिसी को पर अमल पहरा हैं, देखिए अगर ये निसली आयनदा आने वाले आदवारों सजी ने इसमें शक्क हालत में नगरिफ्तरा हो जैसे आज जोग शक्क शक्क हालत में गरिफ्तार हुगाई, अज़र श्क्त्रा यजिशी के बिर देए नहीं, मुस्तमानों हु की बादिन की भींगार जोके फॉली देने का कुई वा यह हर जगा पर बातिल ने रोकने की कोशिच की वरना आप सुचिए कि रेगिस्तान या जंगल और बयाबान में जो वाकिए कर्बला परीश आया था कब का एक तारिखी अफ्साना करार दे लिया जाता अगर हम उसको मजारिस और मातम के जरिये बरकरार ना रखते हैं कब कर वो कहके खत्म कर देते हैं लेकिन हमने इस तरीकों से बाकी रखता था रसूल से मन्सूब यो चीज़े हैं चौदासो साल से पेगंबर की अफ़ानियत का सभूत हैं लेकिन हज़रत ईसा कितने बड़ी इसाई दुनिया है लेकिन उन्हें कोई चीज़े प्रिजर्व नहीं की लेकिन वो के बातिल सीज़े के ओपर थे को चीज़े मिटाते चले गए आज एक अफ्सानी चीज़ समझी जाने लगी लेकिन 14 साल गुजर गए हैं पेगंबर का ह पाक हुए उनके सांदार और घरवालों के खुबूर जो हैं कहां कहां हैं लेकिन अब रखास वक्त पे गुजरने के साथ था तो उन चीज़ों को मिटा ले जा रहा है ताकि आने वाली सतियों के अंदर इनके आफार बिलकुल महा हो जाए हजारों सार दिक इस तरह से गु को मिटा दिया जाए है यहुदों नसारा ने की देखिए साथ साज़िश के तहर इन आफार को मैभूस नहीं किया और आज भी उनके वह जरखरीश इसी पॉलिसी पर अमल पे रहा हैं मुसलसर आफार को फ़दम करते चले जा रहे हैं वरना देखिए जो ऑलिया हैं और सौल को पर इमारते भी बार Τ्प बनी हुए हैं गम्बत भी बनी हुए हैं पुबभे बने हुए हुए है यहारम सिस्टारा हराम कि तो पिर आप बताइए कि कुब्र रसूल के विए उह हुआ प्लगा अपिदक हुदह का आफियर रखा हुए तो लोग हम उस आप चलाप बहुत और अगर ये तकया आप कहां जायज था तो ये तकया आप ने वकी की खबरें गिराने में क्यों निस्तामाल किये तो देखिए अगर ये जो कहा जाता है कि पांच-साथ मिनिट के बार गुष्टू करने के बार तिर आपके बुड़ा वक्ता दे देंगे कि जो अगर आप ये कहें कि वड़ाएन गुड़ा थी और अबर इसके लाँके ुड़ा खालता है इस होगी इसके उपएर इमारत भी बनी हुई तो उसी अमारत के नीचे दपन तो उसी हुजरहे में वभाखं के बार पिखंबर इसलाम की भीनतुल खबर के साथ Fire एशा ने 50 साल गुजारे है 50 साल अगर उस खबर के साथ खड़े होकर नमाज पढ़ना किसी के कबर के साथ ममनु हुआ है, तो अधरत आईशा की नमाजों को क्या होगी? आप बता ही? अधरत आईशा की गुजरे के अंदर मुजूद थी, उहीं पर कगंबर इसलाम के कबर थी, और गुजरे उस जमाने में छोटे-छोटे होते थी, इसने कबर के विएकों करीवी बैठकर नमाजे पढ़ती होंगे, तो फिर वो नमाजे किस तरीकों से पढ़ती है? अब या नमाजे कबर के पास खड़ों कर पढ़ना जाये है, जहरे कबर को फिबला तो कोई भी नहीं बनाता है, हाँ उसके साथ खड़े हो जाती, उसमें तो कोई हराम की बात नहीं है, तो देखें, दफन के बात भी कितीने भी प्यगंबर इसलाम की कबर पर मौजूद ना तो छट को तोड़वाया, ना इमारत को तोड़वाया, और प्यगंबर इसलाम के जो रौज़ा है, गुमबद इ-खजरा जिसके एन नीचे कबर रसूर तो उसको पर एक वेंटी लेटर लिए, एक रौशन दान, अच्छे ये गुमबद इ-खजरा तो बात में बनाये गया, लेकिन प्यगंबर इसलाम की अपनी जो खबर मुबारक यहां पर 30 की जो छट है, एक दफ़ा बहुत मश्गूर वाकिया और बिलकुल मुस्तफिक अल लोगों को बताई थी, कि आप ये करें कि उपर एक सुराफ करवाएं चलनी, और यह जो उपर का कोई वेंटी लेटर होगो, उसको वहां से हटाएं, ताके बरहरात सूरच की किरने खबर रसूल के उपर पढ़े, लोगों ने जब ऐसा किया, और सूरच की किरने खबर अगर रसूल के उपर कोई अमारत जायज नहीं थी, तो पिर इसको भी आप हटाते या ताहाबा मेंसे हटाते कि वहीं सूरच की बरहरात ने चीज़े और आजमान ताले होनी चाहिए, उसको अमारत नहीं होनी चाहिए, ताहाबा मेंसे किसी ने क्यों नहीं तोड़वाई, बनके उसी च्छक के नीचे हज़द अबुबगर अज़द अमर की वखियत थी कि हमें धबन किया जाए रसूल अल्ला के साथ, और तिस यहीं नहीं, बनके हर जमाने में पिखंबर इसलाम के रौज़े की तामिरा की सरगर्में भी जारी रही रही, बनौ मयय और बनौ अब अबाद के अदवार भी बात में आए, और उन्होंने कबरों के अबर गुबद वगरा भी तामिर करवाए, और उस जमाने से लेकर आज तक इन थमाम रौज़ा रसूल पर भी और तमाम जो मद्दीत नबब भी है, और रौज़ा रसूलत में तद्धीन और आराइश का काम लिया जाता है, उसके लिए माहिरीन की सिर्माद भी हासिल की जाती है, और बाकाईदा किताब अथार में अमाम अबु हनिवा के हवाले थे कि उनको उस्ताज हमाद ने बताये था कि कुछ लोगों ने बाकाईदा पेगांबर इसलाम और अबुबगर और उमर की उबूर को देखा है, यदि बरायरात अपनी आपों से देखा था और वो फर्मात ने कि उनको ने बाकाईदा किताबों के अंदर बाकाईदा वो इमाम अबु हनिवा से और उनको उस्ताज हमाद से वो पूरी चीजे नकल की गई हैं कि कि तहा किती जिन्हों ने अपनी आपों से पब इमाम आदम अबु हनिवा जो से हमारे मेरादराने एहन सुनत के बड़ी आवाम जिनकी तफलीद आजकल करती है, गेर्टो हिजरी में तो इनकी पैदाईश हुई थी, उनके उस्ताज जिन्होंने वाबाद बयान की उस्ताज हमाद उस संपिनम तीन साल तो बड़े थे, इ इमाम अबु हनिवा के पैदाईश हुए, वो तीस साल बड़े थे, तो एक सो बीत इज्री का वाक्रा होगा है, यानि साट साल गोजिरों में इसे इस बाखर कर बला, उसको उनना अपनी आखों से प्रवाद पर देखा कि उसके उपर वाज़े तॉर पर गुम्बत भी कहा तो वो भार क्यों बाकि रखा गया, अच्छा प्रवाद इसलाम और खुलफा रोम और खुलफा अवगल जो से, उनकी कभूर पर भी इतनी अबुरी होई थी, अबुरी होई थी जमें तो बाद में किसी पी सहाबी नहीं या एहल बह्त पेसे किसी ने क्यों उसको गुल्ड के अज़ पनाते हैं जो सही मुस्लिम की रेवायद है कि प्रवायद है कि प्रमबर इसलाम ने कि कभूरों के ऊपर बैठने का और उसके ऊपर मैठने का नहीं इए, यह नहीं है रिवायद के इंदर के कभर के अछराफ में भी नवे नहीं, पकभर के वश्रा पचाफ साल तक क्यों खबर है रसूल के पास बैठे लिए अच्छा मुसल्मान घेजर-इसमाईल के बास जो भी आपने देखा था तस्वीर में क्यों बैटते हैं और आपर नमाजे अधा करते हैं और जहां तक रहा खबर के उपर बैठने का वो तो आज तक हमने कभी किसी प फिर्आगांबर के सगमबर ने मना की उस जमाने में बैडय था आज भी यहुदुन असारा के इंदर एक चीज राइक हैं वो पबरों के ओपर हमारत बना दिन ओव और शल किस्तरा हैं यह पर ने एक चीज बना दी यह ज़ी ज़ी बना दी जह वसके आई अवबरर उन्हों इसकी उपर एक structure बनाया है, यह कबर है, इसकी उपर एक structure है, यह जब से उनके अंदर राइज है, उस दमाने में सिल्सिला था, तो पेगांबर ने कबरों के उपर कोई इमारत बनाने चाह मना किया, अत्राफ में इमारत बनाने चाह मना नहीं किया था, जैसे कि आप इन ताव जम्हाम तजमीनों के अंदर देख रहा हैं । यह बिल्टिग ओर दगेव यह इल एक है ओर बिल्टिग अरांड दगेव यह इलिख ऍैकर ऐसे हिए। जिस तेखकी और तीज यहा हैं। और यह जी इमारते हैं, यह इबादत ए खुदा के लिए होती है। वहां मौझूद माकानात उन इबादत करने वालों के लिए फ़दा और सहूलत के लिए बनाए जाते हैं। ताके उन शुकून से इबादत कर सके। वहां पे कोई मुर्दों को बूजने के लिए नहीं आता है। कोई उनकी कबरों को टिबला बनाकर उसकी तरफ रुख करके नमाजे नहीं पढ़ता है। बलके रौदों की शाम शुकत बढ़ाई जाती है। तुभफ थोधिय आलब में बजजए नॉपी की शाम शुकत की लिए कितना इखिदा माज की रही है। खुद रौदा ऑतोबी शाम शुकत की हर्वक्ष हो रही हर वात मश्म अन्य लिगार है। हर बच्न शुदाइक हो रही है। सोने का काम किया जा रही है। को जादादा जादा पूर्शिकों और खुबसूरत बनाने के ख़दामाच की जा रहे है तो यह काम को सब आप खुद भी कर रहे हैं तो यहां पर खबरें तो बनी होई ना उसके तजीन और अराइश उसके बिल्ड़ीन उसके लिए माहिरें के सेद्माच यह सब आप खुद भी कर रहे हैं तो पिस दूसरों को फक्त काफिरों मुश्रिक क्यों करार देती है अज़। पुऋसफा जिस पर इमादत का बड़ा सवाब बाकाइदा उसके ओओपर एंक खुए सफ़क के ओप एक गुमबग बना दिया गिर्ए एक गुमबग यह तो रसूल लाथ के दौर में नहीं था रसूल लाथ के दौर में नहीं था और इसकी हिपादथ के लिए ठीवारी, एक डीवार बंदी कर दी गई है उसके लिए और उपर ये गूमबात, ये रदूल के रहाने में नहीं था तो तृषी क्यों नहीं एक गूमबात बनाना अच्छा अब इसको प्रिजर्व करने के लिए इसके पोई सफा के आके शीशे की लिए को भी बना दी गई है एक दीवार थी एसी भी लगा है वरना पहले तो जो तफ़ा मुर्मा के दंगान साही की जाती थी ये बिलकुल एक खुला इलाफा थी बस उपर एक साय के लिए चीज़ पड़ी होगी तो इससे पहले तो वह चीज़ भी की दिए बिलकुल खुला इलाफा थी और यह मरवा पहले जमाने में इस तरह से होती थी यह उपर जो चप्पर साइक चला आ रहा है इसके इसाय के अंदर लोग चाहिए कर दिया करते हैं लेकिन क्या है लेकिन फिर भी उसके बावज़ आप तो खेले बहुत ही कई मंदिला बना दी गई है और इसकी लग गए हैं और बहुत ही अंके दर्मियान में आने जाने वालों के लिए अलग राफ्ता नहीं हुआ करता था और एक रमाने में जब तूपान वगार आया था त अब एक बात और में कहें के फिर मैं बात को पिलाल स्थम करता हूं फिर अगले मख़ए के बाद फिर हम इसको जबारा बात को शुरू करेंगे कि खुद कितनी चीजों के सिलाफर्दिया आप खुद कर रहे हैं कितनी आहादिश की तो फ़कत फिर कबरों ही के तरफ फ़कत तवज्ज़ क्यों है इतनी ऐसी चीज़ें मसल काबे के अतराफ में बुलंद और बाम इमारते बनाना है इतनी रिवायतों के अंदर इस बात क बुलंद बीजियों को ना जो है बुलंद मन्जिल जो है वो खाने काबा अगालिबन लगता कि मक्का की सबस्टे चोटी अमारत बनके रहे हैं ये तिजारती मपासिजें बहुत सर चले हम कहें कि जाहिए इस इस आप की आप भी तो हादिसों के मुखालफात मुस्तकिन कर है कि इसकी मुमानियात आई ये आदिस में लेकिं फिर्वों कि जलील चाप कर रहे हैं तो ये तमाम चीजे दे कि इस तरह की हैं बहुत सारी चीजे हैं इसी मैं ये बात क्यांके फिलाल आपने को रोकूंगा कि इंटरनेट के ओपर दे कि हर चीज का आप पैदाबार ना कर कबर रसूल कहें कि बहुत सारी चीजें इस तरह की कर दी गई हैं और लोग कोचते हैं कि शायद ये पबर रसूल है और ये बहुत इंटरनेट पे जाली चीजे फैदाए गई हैं तेक्ड़ों साल से किसी शक्त ने भी पबर रसूल को नहीं देखा रहा है वहाँ पर मुकि pourtant आईक्रम पर श्लाम की खार नहीं ऐसा नहीं है भी गरला टूराओ कि इस के और भी इस कायाली बी है ल कि दोन्त भुआ है ये इसकोद की बातियार कि ये लोग गुवना करते हैं कि इसके नहीं कि इसके बातियार व फार गुआई लाम पर आप आजया थितेर कु़ भी और सिर्फ यहां की हैं तक बात नहीं है, बलकि मैं एक मिसाल और दे रहेता हूं, उसके बात बात कितम करेंगे, पिलाद इमाम आजम अबू हनीवा की कबर है, वगदार जरी बनी हुए बगदाद में, ये इमाम शाफिय की कबर है, कायरा में, कायरो, बिसिर में, ये उसकी कबर भी हुए, इमाम अहमद इतने हंबल की कबर है शाम में, इसके बार भी देखें, इमारा, खुबा, सब्सक्रावाम चीज़े बनी हुए, ये इमाम बुखारी की कबर है, समरकन में, उस्वकिस्तान, और ये उनकी, और तिर्फ यहां की हैं तक बात नहीं है, बलकि मैं एक मिसाल और देजेता हो, उसके बात बात करेंगे फिलाद, इमाम अज़ाम अबुखा की कबर है, वगदार जरी बनी हुए बगदाद में, ये इमाम शाफिए की कबर है, कायरा में, कायरो, बिस्र में, ये उनकी कबर, इसके बार पूरी इमारात भी बनी हुए, गुमब बनें में पुबाद में, बनें में, बुखता, और ऊची ख़बर भी इसमें। इमाम wollt, इसमें इाफ्कína की कबर है। इमारात इसमारत इसमारत से और जर्वार की काबर है, सिमर्वन में, उस्वकित्ताने और ये उनकी कबर है कुबा, बिल्डिंडिक बनी हुए, इतनी वहादी वहादी के लिये हुए उना ने कि जुनेत बगदादी के कब है इसके उपर इमारात खुबा इसनी बड़ी जरी यह सब कुछ बना हुआ है इनको क्यों नहीं आप धाते और खतम कर दें आपकी तुस तमाम रियासते इसके अंदर आप लोगों की वह है असर रसूख ह आएगी और भोई जन्नत बगई वाला शक्त उधाना खाकता इस तमाम खुबूर का भी ज़व को करना चाहिए इसी तरीक से अब्तुर गादिर चीलाही वागारा की भी खुबूर है तो इस तरह से इसी तरह से अग्यिवड़ी जन्नत बगई के है जन्नत बगई के अपल इसके ओबर भी पूरे कुम्बा और गुम्बद बने हुए था और उसक्त तो ये पहले आज़ते ख़दीजाय तहरा की जो पबरे मुबारक थी उसके ओपर कुम्बद बना हुआ था जर्मत अल्माला के खबरुस्तान ओपर से कुम्बद भी वहां से तोड़े गए बलके उसके बार कि इस तरह के खबर हो गए और इस पे भी कुछ मौमिनी वहां पर जाते थे और उन्हाद से निशान को गाती रखने के लिए वहां पर नाम बागारा भी लिख दिया था लेकिन अब तो वहां जाना भी तकरिमन बिल्कुल बंद हो गया है यह अज़र्द अधारा के खबर इस तरह कितने बुरे हाल में जो है वहां पर रखी गई फिर उसके बाद सोड़ी से बहुत सफाई करवा के और निशान को कम से कम करते चाज़े जा रहे तो आपने वह द पुबे बने हुए थी महां के डेमॉलिशन से पहले जो इन एदाम से पहले लेकिन उसके बाद फिर जब उपर से हट गया तो अब यह उनकी खबरे थी और उसके बाद और फ्लैट करते जा रहे हैं आइस्ता इसना बहुत सारी चीज़ों कर देख रहे हैं उसके साइजिक क आपको नजर आ रहे हैं इनके पीछे खुबूर हैं साल में कोई एक दफार शायर का कोई गेट खुलता है वो मुश्किल एद वगारा के मौके पर और वहां पर अंदर भी बहुत सारे अजीज जगहें के जहां पर आपसे मदीद रुकावट हैं कि अब उनकी आपों से उन कि इस नजर आनी चाहिए जन्नत माला में वह भी बहुत पॉसिबल नहीं रहे हैं इसकी तरह से हज़ते हम्जा का वाकाईदा रौजा और मकवरा वहबर बना हुआ था लेकिन जो है उसको भी ढढ़ा दिया गया और आप विल्कुल एक स्लैट कपर है और अब हज़ते जिसन के टुपड़े किये थे और जितनी उनके लाशे की बिहुरमती कीती और बाद में जान के फॉफ से उसने इसलाम फबूल कर लिया था लेकिन वहां पर अफराद खड़े होते हैं लोगों कोई कहानी सोना रहे होते हैं कि हम्जा इस तरह से शहुद हुद है बाद में जिने इसलाम फबूल कियो और वहिशी के इसलाम फबूल करने की मदा में पर पुरानी आयते नादिने तो बजाए कि आज़ते हम्जा के थिकर करते हैं को उनके पादिल का दस्कार है यहां बखत हो रहा होता है और अब बहुत सारी निगाएं पेगंबर इसलाम जिस जगह पर पैदा हुए यह पेगंबर इसलाम की विलादत का है और बहुत ज़ादा लोग घड़कते हुए दिल और एक फ़त्रा रिकम है सुसूरे जिस एदवार से इस इमारत को इसी तरह से बोसीता हाल में रखा गया है और अक्षर अफराद को तो हमने खुद वहां पर लेखा है बागादस के अतराफ में पिशाब बागारा करते हुए यानि कोई रोका बागारा नहीं जाता है और जो हाल इसका महां पर रवाज के साथ रखता हुआ है कि पहीं है ऐसा हो खुदा ना असा है कि इसको भी डिम आगारा यान के बड़ी बड़ी कवरें और सब कुछ बनी होनी है लोग उनके पास आते हैं तो बहल यह तमाम चीज़े रहती हैं अब आपके तमाम सामने हम नहीं कि तमाम तस्दीरें आ गए हैं आपको पता चल गया है इन सब पर गुंबल खे खुपे थे और उसके बाद इनको ठाया गया है मुसल्मानों के बाद बताने के जरूरत है कि हमेशा से यह चीज़े मौजूद थी यह नहीं कि यह पहले किसी तरह से चली आ रहे हैं तो इस दिन से में एक जिम्मेदारी का दसक्राम आपे चलकर करेंगे अभी थोड़ी देर के लिए पांच-साथ जिसके मेरे अलामत और निशाने की होता है यही वजाए कि सफा और मर्वा को सुरह बगार की आयत नम्मर 118 में शायरे खुदा कहा गया इनक सफा और मर्वात में शायरे ल्लाव और इसके लावा सूरह हज में वो ओंट जो गुर्बानी के लिए मिना जाते हैं उनको भी शायरे खुदा कहा गया बन गुदना जालनाहा लकुम शायरिल्ला जो गुर्मानी के लिए जो जानवर ये जो ओंट वगारा ले जाए जाते हैं उसको भी शायरे खुदा कहा गया इस दी की चीजे दीन हनीफ और आईन इवराहीम की अलामत और निशानियां इसी तरह से मुझदलिफा को मशरू अलहराम इसी वज़ा से कहा जाता है कि ये दीन खुदा की निशानियों में देखें मुझदलिफा का मेदान वहां वकूफ करके खुदा के इसाद गुदार होने की अलामत चुमार किया लिया और तमाम मनासिक के हैज को भी शायर उल्दा का लिया तो क्या अंबिया आइमा या ओलिया उनकी जो ज़वात मुधद्धा है उनकी खुबूर को देखकर इसी को दीन खुदा की अजमत का इसाद नहीं होता और क्या उनकी इसाद का कोई जजबा उनकी खुबूर को देखकर पैदा नहीं होता क्या ये सब शायर नहीं हैं क्या अस्किस पॉर्सिस पहाड और उंट शायर खुदा है यानि माजल्ला जमादाद जैसे पहाड, हैवानाद जैसे उूट ये तो शायर खुदा हूं लेकिन जिनके सब्सके में काइनात बनी हो जिनके लोगों ने दीन लिया हो उनके अस्लाम औ खुबूर की तो निशानिया है वो शायर खुदा नहूं इस नजरी का तो इसलाम से कोई ताल्ग हो नहीं चाहाँ ख़दत आदम से लेकर आज तक सब लुखाओ मुस्लिम हो या गहरे मुस्लिम अगर उसमें फित्रत सेलीम पाई जाती है इसका इसलाम से भी ताल्ग हो नहीं तमाम अफ्राद सबकी फित्रत के अंदर इस चीज़ है कि अपने बुद्रोगों की ख़बरों पर जाकर फूर चड़ाते हैं वहाँ पर पौदे लगाते हैं यारियां बनाते हैं उसकी सजावट का इस इमाम करते हैं उसकी सफाई का इस इमाम करते हैं उसा एंग